जी नमस्कार, आज हम स्टार्ट करेंगे सिविक्स का। सिविक्स का जो सेवन्थ क्लास की सिविक्स चली हुई है, सिविक्स जो चली हुई है उसका सेवन्थ क्लास का उसका सिक्स्थ लेसन करेंगे, जो कि किसके बारे में, संचार माध्यमों को समझना कि संचार माध्यमों को किस प्रकार। यहाँ पर यही क्वेश्चन पूछे गए हैं कि क्या तुम कौन सा टीवी का प्रोग्राम देखते हो, आ, क्या तुम इंटरनेट पे सर्फिंग करते हो, न्यूज़पेपर कौन सा पढ़ते हो। तो ये संचार सभी, ये जो सब चीज़ें हैं संचार माध्यम ही है कि उनके बारे उनके बारे में ये सब पूछा गया है, क्वेश्चनिंग करी करी है मेन तो। जैसे स्थानीय मेले की, जैसे स्थानीय मेले की दुकान से लेकर टीवी के कार्यक्रम तक जो आप देखते हैं, इन सबको क्या कहा जाता है, संचार मीडिया ही कहा जाता है। जो मीडिया वर्ड है, मीडिया वर्ड है वो मीडियम जो वर्ड होता है, मीडियम मीडियम जो वर्ड होता है उसका ही बहुवचन है। इसका तात्पर्य उन विभिन्न तरीकों से है जिसके द्वारा हम समाज में जो विचार आदान प्रदान करते हैं। मीडियम का अर्थ माध्यम होता है, क्योंकि मीडिया का संदर्भ संचार के बहुत सारे माध्यमों से है, तो इसलिए यह चीज जैसे फोन पर बात करना, टीवी है, समाचार पत्र पढ़ना, ये सभी क्या होते हैं, ये सभी संचार के माध्यम होते हैं। तो यहाँ पर यही बताया कि संचार के माध्यम क्या होते हैं और किस प्रकार ऐसे, जैसे ये सबसे पहले ये एक फोटो दी है जो टेलीवाइजर बना था, टेलीविजन का जो प्रारंभिक रूप बना था, उसके आविष्कार के सामने जो बैठे हुए हैं जॉन एल बर्ड, इसको बेयर्ड भी करके पढ़ते हैं, बेयर्ड करके भी पढ़ते हैं, जब जो टीवी के आविष्कारक माने जाते हैं, जो टेलीविजन के आविष्कारक माने जाते हैं। फिर संचार माध्यम और लोकतंत्र, संचार माध्यमों से लोकतंत्र का कैसा संबंध है, पॉजिटिव रिलेशन है, नेगेटिव रिलेशन है, उसके बारे में बताया है कि लोकतंत्र में जब देश और संसार के बारे में समाचार देने और उनकी घटना पर चर्चा करने के बारे में जब बात आती है तो जो संचार के माध्यम है या फिर मीडिया है, उसकी बहुत ही मीडिया है जो मीडिया उसकी बहुत ही आ, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल रहता है। यहाँ पर यह बताया है कि जैसे जब हम आ, किसी जगह पर हमें प्रचार करवाना होता है अपनी किसी भी चीज़ का, तो एक टीवी चैनल में 10 सेकंड के लिए जो एक ओनली 10 सेकंड का जो विज्ञापन आता है, उसके लिए कितने, उसकी लोकप्रियता के लिए के आधार पर, जैसे कोई कितना लोकप्रिय है या फिर कम लोकप्रिय है, उसके आधार पर हजार से एक लाख रुपए के बीच में पड़ता है। मतलब एक दस सेकंड के विज्ञापन के लिए एक लाख तक का खर्च भी आ जाता है, तो उसकी लोकप्रियता पर निर्भर करता है। अच्छा, जब लोकतंत्र में जब हम समाचार माध्यमों के रिलेशन की जब बात करते हैं, तो हम अगर किसी चीज़ का विरोध करना होता है तो भी ये भी चीज़ जो मीडिया में अगर इन चीज़ों के बारे में अगर बात करें तो ये भी बहुत मायने रखती है कि अगर हमें किसी चीज़ का विरोध करना है तो हम किस प्रकार मीडिया का यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पर दो चीज़ें बताई हैं, मान लो प्रदूषण फैल गया है, प्रदूषण फैलने वाले कार जो कारखाने पर वज, जो वज्रपात है विरोधियों द्वारा चक्का जाम, यातायात रुका। तो ये ऐसी चीज़ें भी हम सुनते रहते हैं, कारखानों में बंद होने के कारण घोर अशांति। तो ये चीज़ें जो लोकतंत्र में किस प्रकार एक मीडिया प्रभाव डालता है, ये उसका ही उदाहरण दिया गया है। फिर ये बताया है जो संचार माध्यम स्वतंत्र स्वतंत्र नहीं है कि भाई इसके मुख्यतः दो कारण हैं। पहला कारण तो क्या है कि सरकार उन पर नियंत्रण, सरकार का ही उन पर नियंत्रण है। जब सरकार समाचार के किसी अंश, फिल्म या किसी दृश्य या गीत के किसी व्यक्ति अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुँचाने में प्रतिबंधित करती है, तो जैसे कई बार ऐसी चीजें होती हैं जिस चीज को हम पब्लिकली नहीं कर सकते, तो उन चीजों को क्या कहा जाता है, उनको सेंसर कहा जाता है। सेंसर कि सेंसर बोर्ड बहुत आम भाषा में सुना कि ये चीज सेंसर बोर्ड ने कटवा दी, यहाँ पर डायलॉग था सेंसर बोर्ड ने कटवा दिया। तो उन पर जो सेंसर जो सिप लगती है तो वो कौन लगाता है, जो सेंसर बोर्ड लगाता है। सेंसर बोर्ड उन चीज़ों को कटवा देते हैं जो चीज़ें उपयुक्त नहीं समझी जाती एक समाज में दिखाने के लिए। जैसे आज से बहुत साल पहले क्या होता था, टीवी हमारे साथ क्या करता है और हम टीवी के साथ क्या करते हैं कि जैसे ऐसे पूरी फैमिली इकट्ठे होकर टीवी देखती थी। आ, बता रखा है कि जैसे टीवी मैंने एक प्रकार के कार्यक्रम जैसे सास भी कभी बहू थी, ऐसे कार्यक्रम आपस में लोग बैठ के देखते थे। परंतु आज ये जो प्रचलन है लगभग बदल चुका है, जब से ये फोन का ज़्यादा प्रसार हुआ है। मसौदा तय किया जाना, यहाँ पर बताया है कि किन घटनाओं पर के, ध्यान केंद्रित किया जाए, इनमें से संचार माध्यमों का महत्वपूर्ण भूमिका रहती है कि अगर हमें किसी घटना पर ध्यान केंद्रित करवाना है तो अगर हम संचार के माध्यमों का यूज करके उसको, उस जो समस्या को अच्छे से उजागर कर सकते हैं, ये मतलब बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है। जैसे संचार के माध्यमों से, जैसे मान लो अब पीछे देखा गया था कि जो कोका कोला के जो पेय थे उसमें कीटनाशक पदार्थों के खतरे के लिए जो स्तर बढ़े हुए होने का कारण जो ध्यान आकर्षित करवाया था, ये भी जो और फिर एक जो शायद नेस्ले का नेस्ले की जो मैगी है उसके ऊपर भी ऐसे ही ध्यान आकर्षित करवाया था। वो भी किसने करवाया था? वो भी मीडिया ने ही करवाया था। फिर ऐसे बताया है कि संचार के माध्यमों से जैसे हम ये देख रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि जो रैंप पे चलती हुई मॉडल्स, इसे ये बताया है, ऐसी कई बार ऐसी घटनाएँ हो जाती है जैसे संचार माध्यम उन विषयों पर ध्यान केंद्रित करता है, कराने में असफल होता है जो हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण होती है। जैसे कई चीज़ें हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण नहीं होती, उन चीज़ों पर भी, जैसे उदाहरण के लिए जैसे पीने का पानी है, ये एक बहुत बड़ी समस्या है, इस पर ध्यान केंद्रित करवाए। प्रतिवर्ष हजारों लोग कष्ट से मर जाते हैं और उन्हें पीने के लिए जैसे सुरक्षित पानी नहीं मिल पाता। अब ये है कि कोई डिजाइनर के फैशन वीक के धनवानों के जो समक्ष अपने कपड़े का जो प्रदर्शन करते हैं, वो कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं कि वो दिखानी ज़रूरी है, तो इसके ऊपर ध्यान केंद्रित करवाया जाता है। जैसे ये नहीं बताते कभी कि जो झुग्गी झोपड़ियों में, जो यहाँ पर झुग्गी झोपड़ियों में जो लोग रहते हैं कि उनको वो भूख के कारण कितने मर रहे हैं या फिर उन उनको पहनने के लिए कपड़े मिल रहे हैं या नहीं है, तो उन पे ध्यान केंद्रित नहीं कराया जाता। अब यहाँ पर स्थानीय समाचार पत्र हैं, उनके बारे में बात की है। अभी जो हरियाणा में हरियाणा में एक एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो खबर लहरिया नामक एक समाचार पत्र था, जो कि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले की आठ दलित महिलाओं ने के द्वारा हर पंद्रह दिन में निकाला जाता है। अब यहाँ पर कितनी सारी इंफॉर्मेशन है। एक तो खबर लहरिया, खबर लहरिया एक न्यूज़पेपर है, पंद्रह दिन में होता है, मतलब अर्धमासिक है। कहाँ पर आठ महिलाओं ने और यूपी के चित्रकूट जिले में, चित्रकूट जिले में, और भाषा कौन सी है, बुंदेली। तो इस प्रकार जो ये जो समाचार पत्र लिखा जाता था, ये क्या था, स्त्रियों के प्रति हिंसा, राजनीतिक भ्रष्टाचार के संबंधित रिपोर्ट देता था, तो उसके बारे में बताया है। यहाँ पर बताया कि जो संचार के माध्यम को किसी घटना की खबर छापने के लिए रोक सकता है तो वो कौन रोक सकता है। मान लो हमें रोक लगानी है कि ये खबर नहीं छपनी चाहिए, तो उसको कौन रोक सकता है? सेंसर बोर्ड रोक सकता है। ये अभी मैंने बता दिया था कि कैसे सेंसर बोर्ड उस पर आ, किसी भी जो चीज़, कोई चीज़ नहीं दिखानी होती उस पर रोक लगा सकता है। उसका अधिकार किसको है? सरकार को है। और उस उसके लिए आ, जो काम करता है वो कौन होता है? सेंसर बोर्ड होता है, सेंसर बोर्ड होता है। इस लेसन में इतना ही था। जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।